भगवान बुद्ध को आँख से देखने वालों की साक्षी परंपरागत मत का समर्थन उन लोगों की साक्षी से भी होता है, जिन्होंने भगवान बुद्ध को उनके जीवन काल में देखा है, जिन्होंने भगवान बुद्ध से भेंट की है। एक ऐसा प्रत्यक्ष साक्षी साल नाम का ब्राह्मण था। भगवान बुद्ध को आमने सामने देखकर उसने भगवान बुद्ध की इस प्रकार स्तुति की थी। जब तथागत के सामने आया तो उस ब्राह्मण ने बैठने तथा कुशल समाचार पूछ लेने के अनंतर भगवान बुद्ध के शरीर पर बत्तीस महापुरुष लक्षणों के होने, न होने की जाँच की। बत्तीस महापुरुष लक्षणों के विषय में असंदिग्ध होकर भी उसका यह संदेह बना रहा कि वह बुद्ध हैं या नहीं, लेकिन उसने पुराने वृद्ध ब्राह्मणों से, आचार्यों, प्राचार्यों से यह सुन रखा था, जो अरहत होते हैं, सम्यक संबुद्ध होते हैं, वे अपनी स्तुति सुनने पर अपने आप को प्रकट करते हैं। इसलिए उसने निम्नलिखित शब्दों से तथागत की स्तुति करने की ठानी। भगवान, आपका शरीर अंग संपूर्ण है, श्रेष्ठ है, समृद्ध है, आकर्षक है, स्वर्ण वर्ण है, दांतों से स्वर्ण रश्मियाँ निकलती हैं, अंग अंग सशक्त है, पूरे बत्तीस महापुरुष लक्षणों से युक्त है, स्पष्ट दृष्टि, सुंदर, ऊँचे और सीधे हैं आप, अपने अनुयायियों से सूर्य समान प्रज्वलित हैं। आप ऐसे प्रकाशयुक्त, ऐसे स्वर्णिम वर्ण अपने तारुण्य को आप अनागरिक श्रमण बनकर क्यों व्यर्थ गंवा रहे हैं? आपको चक्रवर्ती नरेश बनना चाहिए और समुद्र पर्यंत आपका राज्य होना चाहिए। अभिमानी राजाओं को आपके सम्मुख नतमस्तक होना चाहिए और आपको समस्त जगत का चक्रवर्ती राजा होना चाहिए। आनंद स्थविर के अनुसार तथागत का शरीर इतना अधिक स्वच्छ और ज्योतित था कि यदि उनके बदन पर किसी स्वर्णिम वस्त्र का जोड़ा रखा जाता तो उसकी ज्योति शरीर की ज्योति के सम्मुख मिलान पड़ जाती थी। तब इसमें क्या आश्चर्य है यदि तथागत के विरोधी तथागत को एक जादूगर समझते थे। नमो बुद्धाय।